तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे क्या पूछा गया है। Why are coils of electric toaster and electric irons made of an alloy rather than a pure metal? तो जो हमारे यहाँ पे electric toaster and electric irons के जो यहाँ पे coils होते हैं वो यहाँ पे एलोय के क्यों बने होते हैं वो हमें यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि जो यहाँ पे एलोय की रेजिस्टिविटी होती है वो हमारे यहाँ पे हाई होती है as compare to pure metal, जिसकी वजह से हम जो coils यहाँ पे यूज़ करते हैं वो हम यहाँ पे एलोय के यूज़ करते हैं। और यहाँ पे रेजिस्टिविटी हाई होने के कारण वहाँ पे जो करंट है वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, ज़्यादा देर तक रुकेगा एंड ज़्यादा देर तक रुकने की वजह से वहाँ पे जो हीटिंग है वो यहाँ पे हमें अच्छी खासी मिलेगी, जो कि यहाँ पर electric toaster and electric irons के लिए क्या है यहाँ पे जरूरी है। और सेकंड रीजन हमारे यहाँ पे क्या होगा, हाई टेम्परेचर पे जो यहाँ पे एलोय होते हैं वो हमारे यहाँ पे इजीली मेल्ट नहीं होते या बर्न नहीं होती, जिसकी वजह से यहाँ पे इसको ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। तो हम यहाँ पे कौन सा एलोय यूज़ करते हैं उसका मैं यहाँ पे नाम बता देता हूँ। नाम हमारे यहाँ पे क्या होगा, निक्रोम होगा। तो एलोय हमारे यहाँ पे क्या होता है, दो या उससे ज़्यादा मेटल के मिक्सचर को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, एलोय बोलते हैं। जैसे कि जो हमारे यहाँ पे निक्रोम है ये भी हमारे यहाँ पे दो मेटल का बना हुआ है। कौन कौन से बना है वो मैं आपको बता देता हूँ। पहला हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, निकल हो जाएगा एंड दूसरा हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्रोमियम हो जाएगा। क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पे, क्रोमियम हो जाएगा, जिसमें कि जो हमारे यहाँ पे निकल है वो हमारे यहाँ पे क्या है एट्टी परसेंट है एंड क्रोमियम हमारे यहाँ पे क्या है ट्वेंटी परसेंट है। एंड इन दो मेटल का मिक्सचर मिलके हमारे यहाँ पे क्या बन रहा है, निक्रोम बन रहा है, जो कि हमारे यहाँ पे क्या है एलोय है और जो कि हम यहाँ पे electric toaster and electric irons के coils में यूज करते हैं। होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।